देश और जनता को उल्लू मत समझो आप उस देश के प्रदान मंत्रियों जो देश 300 साल तक गुलाम रहा था जिस देश को अंग्रेजों ने लूट खसोट कर इस देश की बागडोर को कॉंग्रेस को सोपी थी 1947 में देश में सुई तक नहीं बनती थी सारा देश राजा रजवारों के जगडों में बटा हुआ था देश में मात्र 50 गाओं में बिजली थी पूरे राजस्थान मात्रों में 20 राजाओं के पास खोन था किसी गाओं में नल नहीं थे पूरे देश में मात्र 10 बान थे सीमाओं पे मातर कुछ सैनिक थे चार विमान थे, 20 टैंक थे देश की सीमाएं चारों तरफ से खुली थी खजाना खाली था ऐसे बधाल में हमारा हिंदुस्तान कॉंग्रेस को मिला था इन 60 सालों में कॉंग्रेस ने हिंदुस्तान में विश्व की सबसे बड़ी ताकत यानि सबसे बड़ी सेना तयार की हजारों विमान, हजारों टैंक, लाखों फैक्टरिया, लाखों गाओं में बिजली हजारों बांधों का कंस्ट्रक्शन, लाकों किलोमेटर सरकों का निर्मान, परमानू बम, हर हाथ में फोन, हर घर में मोटरसाइकल वाला मजबूत देश इन साथ सालों में तयार करके दिया है कॉंग्रेस ने भारत ने पिछले साथ सालों में तरक्की भी बहुत किये भारत आज एशिया की दूसरी सबसे बड़ी ताकत है भारत दुनिया का सरवशे समीधान बन चुका है भारत एशियाई खेलों में मेजबानी कर चुका है भारत ने भागडा और रिहन जैसे बान भी बन चुके है देश भामा न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर का उटगाटन कर चुका है देश में तारापूर परमानो बिजली घर शुरू हो चुका है देश में कई दरजन एम्स आई आई टी आई आई एमस और सेक्रों विश्व विध्याले ही खुल चुके नहरू ने नवरत ने कंपनियां स्थापित कर दी गई है कई सालों पहले भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सैनिकों को लाहोर के अंदर तक घुस कर मारा था और लाहोर पर कबजा कर लिया था पंडित नहरू पुर्टगाल से जीत कर गोवा को भारत में मिला चुके थे नहरू जी ने इस रो यानि इंडियन स्थेस रिसर्च और्गिनाइजेशन की शुरुआत भी कर दी थी भारत में श्वेत करान्पी की शुरुआत हो चुकी थी देश में उद्योगों का जाल भी चुका था इंडिरा जी पाकिस्तान के दो टुकडे कर चुकी थी पाकिस्तान एक लाग सैनिकों और कमांडरों के साथ भारत को सरेंडर कर चुका था तब भारत में बैंकों की राष्ट्री और करन हो चुका था इंदिरा जी ने सिक्कीम को देश में जोड लिया था देश अनाच के बारे में खतात्म निर्बर हो चुका था भारत हवाई जाज और हेलिकॉप्टर तक बनाने लगा था राजी उगांधी ने देश के घर-घर में टीवी पहुचा दिया था देश में सूपर कंप्यूटर टेलिवीजन और सुचना करांती यानी इंफोर्मेशन टेकनोलोजी पूरे भारत में स्थापित हो चुकी थी जब मोदी प्रधान मंत्री जी की शपत ले रहे थे तब तक भारत सरवादिक विदेश मुद्रा के कोश वाले प्रथम दस राष्ट्रो में शामिल हो चुका था इस मेसेज को जादा से जादा गुरूप तक पहुचाईए ताकि मोदी जी उनके जुमले गलत साबित हो सके बार बार उनका पूछना के साट सालों में क्या हुआ तो उन्हें पता चल सके और अंद भक्तों की आखों से पट्टी उतर सके जै हिंद जै भारत क्या हुआ पुर्ण भारत